Culture and cognition, हम जो कुछ अभी तक पढ़ चुके हैं उसको अगर थोड़ा सा पीछे जाके देखें तो हमने कल्चर को डिफ़ाइन किया था। कल्चर एक सेट ऑफ प्रैक्टिसेस होती हैं जो एक ग्रुप जो किसी एक जगह पे रहता है, किसी मुल्क में रहता है, किसी सोसाइटी में रहता है, या एक सोसाइटी के अंदर मुख्तलिफ एरियाज़ में रहता है, या उनका कोई और फ़र्क है, जैसे इनकम का फ़र्क, नस्ल का फ़र्क, इलाके का फ़र्क, उसकी वजह से उनके कल्चर में जो प्रैक्टिसेस हैं उनमें जो फ़र्क आता है। कल्चर की डेफिनेशन में देखें, लैंग्वेज है, कस्टम्स हैं, लिबास है, फेथ है, रिलीजन है, तो इन सब लेवल्स को कल्चर से जोड़ें तो कल्चर्स के बीच में आपस में कुछ फ़र्क आता है। अच्छा, अब ये फ़र्क हमें पता कैसे चलता है? cognition होती है नॉलेज, चीज़ों के बारे में मालूमात होना, और cognition में सबसे पहले आती है सेंसेशन, कि आप चीज़ों को देखते हैं, सुनते हैं, टच करते हैं, चखते हैं, सूंघते हैं। उससे अगले में आता है कि आप पहचानते हैं कि मैंने जो चखा है वो क्या है, मैंने जो देखा है वो क्या है, उसकी कलर, शेप, टेक्सचर क्या है, इसको मैं क्या कहूँगा, ये सेब है या टेनिस बॉल है, ये आवाज़ जो आई है ये म्यूज़िक है या धमाका है। तो ये cognition है, नॉलेज है उसके बारे में। आपको तो एक आवाज़ आई है, ब्रेन ने आपके का, आप कानों ने आपके ब्रेन को पहुंचा दी। अब आपका ब्रेन उसके बारे में एक मालूमात रखता है क्योंकि वो पहले ये दोनों आवाज़ें सुन चुके हैं, म्यूज़िक भी। इसी तरह खुशबू, कि ये जलने की खुशबू आ रही है किसी चीज़ की। अक्सर घरों में आप कहेंगे वो आ रही है, कोई चीज़ तो नहीं चूल्हे पे रखी हुई, तो वो आपकी जो पहचान है उस ख़ास सेंसेशन की, उसको हम परसेप्शन कहते हैं। cognition का अगला लेवल होता है लर्निंग, यानी हमने सीखा क्या है आज तक। उससे अगला लेवल होता है जिसमें हम लैंग्वेज के ज़रिए चीज़ों के नाम लेते हैं और बात बयान करने के लिए जुमले इस्तेमाल करते हैं। और सबसे ऊपर एक लेवल होता है जिसमें हम अपने जहन में डिसीजन मेकिंग करते हैं, प्रॉब्लम सॉल्विंग करते हैं और चीज़ों के बारे में रीजनिंग करते हैं। रीजनिंग क्या होती है? अगर ऐसा हुआ है तो ऐसा होगा, तो अब मैं ऐसा नहीं करूँगा तो ऐसा नहीं होगा। ठीक, कोई बाहर से आया है, वो भीगा हुआ है, तो जब बारिश होती है तो लोग भीगते हैं, और क्योंकि ये बाहर से आए हैं और वॉशरूम से नहीं निकले, इसका मतलब है इनके बाल भीगे हैं बारिश से। अगर वो वॉशरूम से निकले होंगे तो शायद वो शावर करके आए। अच्छा, अब ये सारी जो रीजनिंग वगैरह, ये सब cognition का हिस्सा होता है। अब देखें कि क्या इसमें लोग फ़र्क होते हैं एक से दूसरे कल्चर में। तो कल्चर और cognition में क्या रिश्ता है? इसके तीन लेवल हैं सोशल ग्रुपिंग के। पहला लेवल है कि ह्यूमन बीइंग्स एक मेमेलियन स्पीशीज़ हैं, यानी वो नस्ली तौर पे मैमल्स हैं, बच्चे को दूध पिलाते हैं और उनके बच्चे जो हैं वो एक ख़ास तरीके से पैदा होते हैं। बहुत से मैमल जानवर होते हैं, तो इंसान एक स्पीशीज़।
दूसरा लेवल है सोसाइटीज़ का। सोसाइटी को एक पॉपुलेशन के तौर पे समझा जाता है जो किसी ख़ास जुग़राफ़ियाई और पॉलिटिकल रीजन में रहती है। पॉलिटिकल का मतलब है कि वो एक ख़ास मुल्क है, जोग्राफिकल का मतलब है कि उसकी जोग्राफी यानी वो पहाड़ है, मैदान है, साहिली इलाका है। इन दोनों जगहों पे जो ख़ास पॉपुलेशन होती है वो एक सोसाइटी बनती है वहाँ पे। एक वो लेवल है समझने का लोगों को और चीज़ों को। तीसरा लेवल है सोसाइटी में कल्चरल प्रैक्टिस क्या हो रहे हैं, और उसको हम बहुत डिटेल में कर चुके हैं कि शादी ब्याह, मौत ज़िंदगी, जेंडर स्टीरियोटाइप्स, डेवलपमेंट, बच्चे का बड़ा होना, उसके साथ माँ बाप क्या क्या करते हैं, हम दूसरे ग्रुप्स को कैसे देखते हैं, हम अपनी ज़िंदगी गुजारने के लिए जो जो रोज़मर्रा चीज़ें कर रहे होते हैं। हमने फूड पे बात की थी। अब वो एक कल्चरल प्रैक्टिस है, जैसे मैंने कहा कि मलेशिया में भी ईद है, ब्रुनाई में भी है, लाहौर में भी है और सऊदी अरब में भी है। तो मीठा खाना एक तकरीबन हर मुस्लिम कल्चर में मिलेगा ईद के दिन, ठीक, लेकिन वो मीठा है क्या? तो वो हमारी ख़ास कल्चरल प्रैक्टिस है कि हम उस दिन मिठाई या सेवैयाँ खाएंगे। किसी और जगह देखें तो वो कुछ और कर रहे होंगे। ज़बान इसी तरह मुख्तलिफ़ जगहों पे मुख्तलिफ़ ज़बानें बोली जाती हैं। तो ये जो सारी रस्में हैं, कल्चर जिससे डिफ़ाइन होता है, ख़ासतौर पे लिबास वगैरह, हमने ये भी देखा था कि रिलीजन किस तरह हमारे लिबास को, ज़बान को और हमारी प्रैक्टिसेस को डिफ़ाइन करता है, ठीक। तो ये जो कल्चरल प्रैक्टिसेस हैं ये खुद को दूसरों के साथ मिल के समझने का कि लोग मुख्तलिफ़ कैसे हैं और लोग एक जैसे कैसे हैं, ये जो cognition है, ये जो नॉलेज है, ये जो प्रोसेसिंग है इंफॉर्मेशन की, इसका तीसरा लेवल है कल्चरल प्रैक्टिस का। अच्छा, अब हम किसी को भी देखें, आगे चल के मैं आपको चेहरे दिखाऊंगी, तो आप पहली बात ये नोटिस करते हैं कि मर्द है या औरत है। दूसरी बात ये नोटिस करते हैं कि ये काला है या गोरा है, ये पठान लग रहा है या नीग्रो लग रहा है, ये किस मुल्क का लग रहा है, और इसकी उसके बारे में जितनी मालूमात हमें होती हैं वो सारी हमारे सामने याद होने शुरू होती हैं। अगर मैं कहती हूँ कि ये अफ्रीकन है देखते ही, तो मैं कह सोचती हूँ कि अच्छा ये ज़रूर सहरा में रहते होंगे, ये जंगलों में रहते होंगे, ठीक। तो कल्चरली हम लोगों को नोटिस करते हैं, पहला लेवल उनकी रंग, नस्ल और उनका जेंडर। दूसरे लेवल पे हम उनको देख असाइन कर देते हैं ये इंसान है और ये इंसान फ़लाँ सोसाइटी से आया होगा, और तीसरा ये कि क्योंकि ये सोसाइटी से आया है तो ये वहाँ पे क्या करता होगा।
ठीक, अगर हमने ये सोच लिया है कि ये देख लिया है और परसीव कर लिया है और cognition कर लिया है कि ये एक ख़ास जगह से आया है, ख़ास जोग्राफी से आया है और है तो इंसान, तो पहली बात हम यही सोचेंगे कि इंसान ऐसे दर्द होता होगा, फॉर एग्ज़ाम्पल। ठीक है, हम बात करेंगे तो ये जवाब देगा। जब आप किसी और स्पीशीज़ को देखेंगे तो आप ये नहीं एक्सपेक्ट करेंगे कि आप बात करेंगे तो वो जवाब देगा। ये है cognition जो हमारी लोगों के बारे में होती है। कल्चरल प्रैक्टिसेस भी एक cognition है जो कि हम अपने तजर्बे से जान चुके हैं।